सभी को नमस्कार दोस्तों, आज डेट है पाँच जनवरी 2023 और The Hindu के अपने Pre और Mains के वीडियो में आपका स्वागत है। आज चार से पाँच अच्छी न्यूज़ हम देखने वाले हैं। जैसे आप देख सकते हो हमारे Pre के हिसाब से एक तो हम पढ़ने वाले हैं हाइड्रोजन मिशन के बारे में। इसके अलावा जैसे Pre के एग्जाम में मैपिंग के बहुत अच्छे क्वेश्चन आते हैं। आप यदि ट्रेंड एनालिसिस करते हो तो आठ से दस क्वेश्चन आपको मैपिंग के देखने को मिलेंगे, जिसमें नदियाँ हैं, झील हैं, पहाड़ पर्वत है, तो इनके भी बहुत सारे अच्छे क्वेश्चन आज आपको देखने को मिलेंगे। जैसे आज महादेवी नदी विवाद वो चर्चा में रहा है, ठीक है। और जिसके इसके अलावा जैसे नेशनल पार्क होते हैं, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है, वो चर्चा में है, तो इनकी मैपिंग भी हम देखने वाले हैं। और एक Mains का टॉपिक भी हम देखेंगे, जी एस टू, जहाँ पे पंचायती राज की बात आती है, क्योंकि अभी पंचायती राज को तीस साल पूरे हो रहे हैं। तो आज का वीडियो बहुत ही रोचक और एग्जाम के हिसाब से टू द पॉइंट बहुत ही शानदार होने वाला है। आशा करता हूँ कि नए साल में भी आपका प्यार और विश्वास हमेशा साथ रहेगा, तो हम मिलके ये आने वाली जो Prelims एग्जाम है वो पास करेंगे। और बहुत अच्छा कंटेंट है एग्जाम के हिसाब से, टू द पॉइंट है, तो आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। English Hindi दोनों मीडियम में आपको अब यहाँ पे अपने नोट्स मिल जाएंगे। इसके अलावा जैसे Prelims में क्या है कि जो एम सी क्यू सीरीज़ है उसमें मैंने English मीडियम के भी जैसे पॉलिटी के लक्ष्मीकांत है और इलेवंथ क्लास की जो एन सी ई आर टी उनके जो पी डी एफ वो अपलोड कर दिया, जिसमें मॉक टेस्ट की तरह आप इनको ले सकते हो और अच्छे से तैयारी कर सकते हो। इसके अलावा भी जो नोट्स चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करना, और जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, या आप गूगल में सर्च कर सकते हो अपनी वेबसाइट, जिस पे आपको अच्छा कंटेंट Pre और Mains के हिसाब से मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा पहला टॉपिक आज का, तो आज का पहला टॉपिक है ग्रीन हाइड्रोजन मिशन के बारे में। जैसे आपने देखा ना कि हाल ही में जैसे कोप ट्वेंटी सेवन हुआ, और इससे पहले जैसे हमने पेरिस एग्रीमेंट में भी हमने काफ़ी लक्ष्य रखे हैं कि हम दो हज़ार तीस तक जो कार्बन उत्सर्जन है उसमें कमी के लिए प्रयास करेंगे। दो हज़ार सत्तर तक हम क्या टारगेट रख रहे हैं कि नेट जीरो कार्बन हासिल करना है। तो उस दृष्टिकोण से हमें किन चीज़ों में निवेश करना होगा, इस दृष्टिकोण से हमें निवेश करना होगा रिन्यूएबल एनर्जी में, ऐसे रिसोर्सेज में जहाँ पर जीवाश्म ईंधन की आवश्यकता हमें कम पड़े। तो उसी दृष्टिकोण से हाल ही में जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है उन्होंने लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए का इसमें निवेश करने का फैसला किया है, किसमें, राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन में। तो अब देख, देखो ये इंपॉर्टेंट है Pre और Mains दोनों के हिसाब से। Mains के एग्जाम में एनर्जी सिक्योरिटी, एनर्जी सुरक्षा के पहले भी बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं, तो उस दृष्टिकोण से आपके ये काम आने वाला है Mains के एग्जाम में भी। साथ में Pre में इसके कीवर्ड काम आएंगे, क्या क्या इसमें टेक्नोलॉजी है वो भी काम आ सकती है। तो इसका फ़ायदा क्या होगा कि इसे हरित हाइड्रोजन और इसके जो अन्य उत्पादन, इसके जो सहयोगी उत्पादन वाली चीज़ें हैं उनको उत्पादन करने और निर्यात करने में भी क्या होगा, एक साथ में वैश्विक केंद्र बनाने में इसमें सहायता मिलेगी। ठीक है, यहाँ पे आप आराम से English में भी पढ़ना। और जैसे इसमें इसकी चीज़ें जानते हैं कि इससे क्या होगा, इस पहल से दो हज़ार तीस तक लगभग पचास million ton green house gas उत्सर्जन में कम करने में मदद मिलेगी। ये ये कीवर्ड कहाँ पे आएंगे, Mains के एग्जाम में। ऐसे पॉइंट होने चाहिए Mains के एग्जाम से कि इस मिशन से हमें लाभ क्या होने वाला है। ठीक है, तो ऐसे आप एग्जाम्पल देके बताओगे इससे क्या फ़ायदा होगा, डाटा भी आपके पास होंगे कि दो हज़ार तीस से तीस तक हमारे पास ये फ़ायदा होगा। इसके अलावा इससे अनुमानित रूप से एक लाख करोड़ रुपए से अधिक जीवाश्म ईंधन आयात कम करने में मदद मिलेगी। देखो हम ऊर्जा में आत्मनिर्भर बनते हैं तो आज आपने देखा ना कि हम अस्सी प्रतिशत से अधिक जो तेल है, पेट्रोल है, कहाँ से, बाहर से मंगवाते हैं। इसका कितना पैसा बाहर जाता है, कितना पैसा बाहर जाता है, ठीक है, कितना डॉलर हमारे देश से बाहर जाएगा, या डॉलर या अन्य जो आजकल तो चलो अपने रुपए में भी भुगतान होता है रूस के साथ में या ईरान के साथ में, लेकिन कहीं ना कहीं भारत का पैसा बाहर जा रहा है ना, तो इससे क्या होता है, जो हमारा एक तो मुद्रा भंडार है, ठीक है, फॉरेन एक्सचेंज जो मुद्रा भंडार आपने देखा डॉलर का, वो भी कमज़ोर होता है। साथ में हमें और और चीज़ों में निवेश के लिए जो पैसों की आवश्यकता पड़ती है उसका भी कहीं कहीं ना कहीं कमी देखने को मिलती है। तो ये चीज़ें Mains में आप बताओगे, इसे आपका Mains का आंसर जितना इंटीग्रेटेड होगा ना उतना ही आपको फ़ायदा मिलने वाला है। तो ये चीज़ें बेसिक चीज़ें जो आपके Mains में काम आने वाली है। इसके अलावा इसका फ़ायदा क्या होगा, इससे क्या होगा, भारत भारत को ऊर्जा स्वतंत्र या ऊर्जा आत्मनिर्भरता बना आत्मनिर्भर बनाने में भी काफ़ी योगदान होगा, ठीक है। तो इसके अलावा हाइड्रोजन की ईंधन के रूप में मांग रहती है, क्योंकि इसे अच्छा इसका फ़ायदा क्या होता है, हाइड्रोजन एक स्वच्छ ऊर्जा का स्रोत है और इसका जो बाई प्रोडक्ट लास्ट में जो बचता है क्या बचता है, जलवाष्प या पानी बचता है, यानी ये कहीं ना कहीं इन्वायरमेंट के अनुकूल है, वायु प्रदूषण नहीं करेगा, तो इसलिए इसकी डिमांड भी क्या रहती है, ज़्यादा रहती है, ठीक है। ये बेसिक चीज़ें आगे बढ़ते हैं। और इसके मतलब लेकिन साथ में क्या इसमें चुनौतियाँ भी हैं। जैसे हम अभी हाइड्रोजन की बात करें तो इसकी टेक्नोलॉजी को लेकर अभी काफ़ी चुनौतियाँ हैं, कैसे इसका निर्माण करेंगे, ठीक है। तो इसमें बताया गया कि जैसे ग्रीन हाइड्रोजन की बात करते हैं तो ये क्या है कि इसमें इसको ग्रीन हाइड्रोजन क्यों कहा जाता है, तो एक तो ये है कि इसमें जो इसको बनाने में जिस एनर्जी का इस्तेमाल किया जा रहा है, जैसे सौर ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है, ग्रीन टेक्नोलॉजी या ग्रीन एनर्जी का इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, लास्ट में क्या बचता है, जलवाष्प बचती है और एनर्जी निकलती है। और इसके अलावा जैसे भारत की अभी भी क्या है, अपनी जो ऊर्जा है उसमें सिक्सटी प्रतिशत कहाँ से आता है, जीवाश्म ईंधन से आता है, तो अभी इसको रिप्लेस करना बहुत मुश्किल है हमारे लिए। और इसके अलावा हरित हाइड्रोजन का उत्पादन कैसे करते हैं, इसको जैसे जल है, एच टू है ना, तो इसको इलेक्ट्रोसिस जो प्रक्रिया है, विद्युत अपघटन जो प्रक्रिया होती है, ठीक है, वो इसके माध्यम से जब हम क्या करते हैं, इसको अलग करते हैं, किसको, हाइड्रोजन और जल को अलग करके हाइड्रोजन प्राप्त करते हैं। और भारत में वर्तमान में आवश्यक जो इलेक्ट्रोलाइजर की जो टेक्नोलॉजी है वो भी एक समस्या है, महंगी है और मतलब सस्ती जो नवीनीकरण ऊर्जा है उसमें लागत बढ़ने की भी संभावना ज़्यादा रहती है। तो ये भी अभी हमारे सामने क्या है, कुछ चुनौतियाँ हैं। तो यहाँ पे भी English मीडियम के विद्यार्थी आराम से अपनी स्लाइड देखते रहना साथ में। और आगे बढ़ते हैं। तो इसमें क्या है कि जैसे वाहनों में उपयोग के लिए इसमें क्या होगा, हाइड्रोजन फ्यूल सेल है ना, उसका इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है। तो हाइड्रोजन जो फ्यूल सेल है उसको, उसके लिए क्या होगा, जो जो भी टेक्नोलॉजी चाहिए इसमें भी भारत अभी इतना मैच्योर नहीं इन इन चीज़ों को लेकर, ठीक है। क्योंकि Mains के एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा ना तो आपके पास कुछ ऐसे मुद्दे भी होने चाहिए कि अभी चलो हम बात तो कर रहे हैं कि हाइड्रोजन मिशन इनकी बात करें, आने वाले वक्त में हम इन लक्ष्यों को प्राप्त करेंगे, नो डाउट हम सब सफलता प्राप्त करेंगे, लेकिन हमारे इन रास्तों में भी चुनौतियाँ कहाँ, चुनौती क्या क्या है, आपके निवेश की चुनौती हो सकती है, टेक्नोलॉजी की समस्या हो सकती है, इन चीज़ों पर आप जरूर बात करना, ठीक है। और हाइड्रोजन क्या आसानी से, इसमें एक संकट और भी क्या आसानी से लीक हो जाता है और तरल हाइड्रोजन हवा के साथ विस्फोटक के रूप में प्रतिक्रिया करता है, जिससे महत्वपूर्ण भंडारण और परिवहन की लागतें भी आने वाली है। तो देखो यहाँ पे पूरा कंटेंट आपके, यदि Mains में ऐसा क्वेश्चन आया हाइड्रोजन को लेकर है ना, एनर्जी को लेकर, तो आपके पास Pre और Mains के हिसाब से पूरा कंटेंट है, आप इन चीज़ों को समझना, पढ़ना, दो तीन बार रिवाइज करना, उसके बाद में आपका काम बन जाएगा, ठीक है। तो इसमें यही होता है कि जो जल है ना, एच टू है, उससे इलेक्ट्रोलाइजर के माध्यम से क्या करेंगे, इसको हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अलग अलग कर लेंगे और ग्रीन हाइड्रोजन प्राप्त कर लेंगे इसको इस्तेमाल करने के लिए, ठीक है। अब आप जानते हैं प्री के लिए जो फैक्ट आपके एग्जाम में काम आ सकते हैं उनको जानना बहुत ज़रूरी है। तो हाइड्रोजन जो फ्यूल सेल, इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। तो हाइड्रोजन फ्यूल सेल क्या है, ये मतलब जो उच्च गुणवत्ता वाली विद्युत शक्ति है कि एक स्वच्छ, विश्वसनीय और एक कुशल स्रोत है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट इफेक्ट हो गया इसका। और इसके अलावा इसके में बताया गया कि एक विद्युत रासायनिक प्रक्रिया के माध्यम से क्या करते हैं कि प्रचालन के लिए फ्यूल के रूप में हाइड्रोजन का उपयोग करते हैं तथा विद्युत के साथ जल और ऊष्मा का उत्पादन करते हैं। देखो प्री में क्या बनेंगे, जब तीन चार स्टेटमेंट बनेंगे, ठीक है, फैक्ट आएंगे, तो उसमें ये चीज़ें जोड़ देंगे कोई ना कोई, ठीक है। तो एक एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो इसमें क्या होता है, विद्युत के साथ जल और ऊष्मा का उत्पादन करते हैं जो नाम मात्र का उत्पाद उप उत्पाद के रूप में होता है। स्वच्छ वैकल्पिक ईंधन विकल्प के लिए हाइड्रोजन पृथ्वी पर उपलब्ध सबसे प्रचुर तत्वों में से एक है, ठीक है। ये फैक्ट है आपके पास है। देखो अब आप सोचो कि इतना इतना कंटेंट क्यों दिया, तो इतना कंटेंट बहुत ज़रूरी इसलिए कि Prelims एग्जाम में पहले भी ऐसे क्वेश्चन आए हैं जिसमें आपको एक एक स्टेटमेंट पर गौर करना जरूरी है, ठीक है। तो साइंस और टेक के कई बार आप कहते हो कि यार साइंस टेक के क्वेश्चन पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं, तो कहाँ कहीं से नहीं आते हैं। यदि आप रेगुलर Newspaper देखते हो तो उसमें बहुत सारे अच्छे आर्टिकल आते रहते हैं, वहाँ से आप अपनी चीज़ें जुटाते रहते हो। अब देखो मैं भी एक आर्ट्स बैकग्राउंड को, मेरा भी साइंस टेक इतना मजबूत नहीं, लेकिन मुझे ये पता है कि क्वेश्चन कैसे आते हैं UPSC में और कैसे हम प्रिपेयर कर सकते हैं। तो इतना अच्छा कंटेंट हम Newspaper इनसे आसानी से कवर कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसमें हाइड्रोजन निर्माण की जो प्रक्रिया बताई है, जैसे पहला बताया गया इसमें ग्रीन हाइड्रोजन। तो ग्रीन हाइड्रोजन का निर्माण कैसे होता है, इसमें जैसे सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा से प्राप्त जो विद्युत है ना, उस उसके माध्यम से हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोलिसिस या इलेक्ट्रोलाइजर के माध्यम से इसको क्या करते हैं, प्राप्त करते हैं। और इसमें कार्बन फुटप्रिंट कम होता है, यानी इसमें कार्बन उत्सर्जन होता है नहीं, इसमें जल बचता है लास्ट में, ठीक है। एक सामान्य प्रक्रिया है। कई बार ये ये क्वेश्चन आ चुका है 2010 की Prelims एग्जाम में, यही क्वेश्चन। आज हम बात कर रहे हैं ग्रीन हाइड्रोजन की, क्वेश्चन आ चुके हैं 2010 में, 2015 में, तो UPSC कितना आगे हमसे <laughs> ठीक है। लेकिन ऐसे क्वेश्चन दोबारा से आने वाले हैं क्योंकि अभी तो हम काफ़ी ज़्यादा इन चीज़ों को लेकर पढ़ रहे हैं। इसके अलावा जैसे यहाँ पे दिया गया ब्राउन हाइड्रोजन कैसे प्राप्त करेंगे, ठीक है, ग्रे हाइड्रोजन कैसे प्राप्त करेंगे, ब्लू हाइड्रोजन, इनके प्रकार अलग अलग। जैसे ब्राउन हाइड्रोजन को प्राप्त करने के लिए कोयले का उपयोग किया जाएगा, ग्रे हाइड्रोजन के लिए प्राकृतिक गैस का उपयोग किया जाएगा, ब्लू हाइड्रोजन के लिए प्राकृतिक गैस होता है, साथ में और कुछ भी चीज़ें इसमें दी गई जो आप एक बार पढ़ लेना, ठीक है। बहुत ही आसान है, इतना कोई टफ नहीं है, मतलब आप नॉर्मली एक बार रीडिंग मारोगे इसकी, आराम से पढ़ोगे तो ईजिली चीज़ें कवर हो जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बाकी चीज़ें English मीडियम के विद्यार्थी आराम से इन स्लाइड को पढ़ सकते हो, ठीक है। आप टेलीग्राम से भी इनको डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
इसमें कई बच्चे कह रहे थे कि इनको हमें पीडीएफ ए फोर साइज़ में दो, तो दोस्तों ये कंटेंट इतना ज़्यादा हो जाएगा इनकी फोटोकॉपी निकालने की आवश्यकता नहीं है। या तो एक उपाय ये है कि आप डेली मेरे साथ नोट्स बना लो शॉर्ट में, जैसे डेली The Hindu जो मैं पढ़ाता हूँ एक पेज में नोट्स बना लो, काफ़ी है, एक पेज में short short sweet and notes बना लो। क्यों यार प्रिंट आउट निकालोगे, नुकसान ही नुकसान है, आपके आर्थिक लागतें बढ़ जाएगी, साथ में इन्वायरमेंट को भी नुकसान हो रहा है। आप तो पढ़े लिखे इंसान हो, थोड़ा समझते हो इन चीज़ों को ना। लोग एक्सक्यूज करते हैं कई बार कि हमसे तो केवल प्रिंट में पढ़ा जाता है, हमसे ये पढ़ा नहीं जाता। तो यार ये थोड़ी चीज़ें सुधार लो, मेच्योर बन जाओ कि हर जगह फोटोकॉपी की आवश्यकता नहीं है, जब आजकल अच्छा कंटेंट आप आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है। ये कोई बहाने नहीं होते कई बार कि आपकी आंखें ख़राब हो जाती हैं इनसे। मैं खुद इतना आपके कितना कंटेंट तैयार करता हूँ, मुझे तो ऑनलाइन ही पढ़ता पढ़ना पड़ता है। मेरे खुद <laughs> चश्मा लगा हुआ है, बहुत भयंकर बड़ा वाला चश्मा लगा हुआ है, तो इन चीज़ों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो बहुत सारे कमेंट इनको लेकर आ रहे थे, इसलिए बता रहा हूँ कि बार बार ये कमेंट कर रहे हो कि आप ए फोर साइज़ में नोट्स दो, हमें प्रिंट निकलवाने होते हैं। यार क्यों प्रिंट निकलवाओगे इनके? मैं तो बोलता हूँ आपको, आपके पैसे भी ख़राब नहीं होंगे फालतू में, ठीक है। आराम से फ्री में ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाती है, एक पेज में अपने नोट्स बना लिए, फिर भी आपको ये लगता है कि नोट्स नहीं बनाने तो पीडीएफ सेव करके रख लो, बार बार पढ़ लेना बाद में, मोबाइल में, लैपटॉप में, किसी में पढ़ लो, ठीक है। पढ़ के ख़त्म करो, क्यों इनका भंडार करोगे? <laughs> समझ गए होंगे आप इस बात को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन कैसे आया 2015 में देख लेते हैं एक बार। तो अभी हम पढ़ रहे हैं फ्यूल सेल के बारे में। क्वेश्चन आया था दो हज़ार पंद्रह में कि फ्यूल सेल जिसमें हाइड्रोजन से समृद्ध ईंधन और ऑक्सीजन का उपयोग विद्युत पैदा करने के लिए होता है, इस इन खतरों पर विचार करना है। तो इसमें पहला स्टेटमेंट क्या है कि यदि शुद्ध हाइड्रोजन का उपयोग ईंधन के रूप में होता है तो फ्यूल सेल उप उत्पाद के रूप में ऊष्मा और जल उत्सर्जन होता है। ये तो हमने देखा था, सही स्टेटमेंट लग रहा है, अभी पढ़ा था हमने कि फ्यूल सेल का उपयोग भवनों को विद्युत प्रदाय करने के लिए तो किया जा सकता है, किंतु लैपटॉप, ये स्टेटमेंट गलत है। जब एनर्जी मिल रही है तो क्या लैपटॉप क्या और चीज़ें सब में प्राप्त होगा, तो स्टेटमेंट बिल्कुल गलत हो जाएगा। देखो ऐसे ही UPSC एग्जाम में अटेम्प्ट लेने क्वेश्चन। अगला कि फ्यूल सेल प्रत्यावर्ती धारा, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है, ये डीसी धारा के रूप में विद्युत उत्पादन करता है। तो अपना आंसर क्या निकल के आ गया, ए। ऐसे ही Mains के प्री के एग्जाम में ऐसे अटेम्प्ट लेना क्वेश्चन, ठीक है। आगे देखते हैं कैसे क्वेश्चन आए। ये क्वेश्चन 2010 प्री में आ चुका है, इसको आप बताना, इसका कमेंट करके आप बताना इसका आंसर क्या है कि हाइड्रोजन ईंधन सेल वाहन निकास के रूप में निम्नलिखित में से एक का उत्पादन करते हैं, इनमें से किस चीज़ का उत्पादन करते हैं। ये टॉपिक सही से पढ़ा है तो आराम से आप इजी वे में इसका आंसर दे सकते हो। ये 2010 की Prelims एग्जाम में आ चुका है, UPSC के एग्जाम में 2010। कमेंट में करना 2010 इसका आंसर क्या होगा, ए बी सी डी जो भी आंसर होगा कमेंट करके जरूर बताना। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखो ये टॉपिक हमने पढ़ा एनर्जी वाला, Mains के एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आए 2022 के एग्जाम का ये क्वेश्चन देखो कि क्या आपके विचार में भारत अपनी ऊर्जा आवश्यकता का 50% भाग वर्ष 2030 तक नवीनीकरण ऊर्जा से प्राप्त कर लेगा? अपने उत्तर के औचित्य को सिद्ध कीजिए। अब देखो आपको ये पता है कि अभी हम साठ प्रतिशत कहाँ से प्राप्त कर रहे हैं, लगभग जीवाश्म ईंधन से प्राप्त कर रहे हैं। आपके पास डाटा होगा तभी ये क्वेश्चन हैंडल होगा। आपको ये पता है कि 2030 तक हमारा टारगेट क्या है, आपको ये पता है कि 2070 तक हमारा टारगेट क्या है, 2050 तक हमारा टारगेट क्या है। आपको ये भी पता है कि ग्रीन जो हाइड्रोजन मिशन है वो भी पता है। तो आप अपना औचित्य सिद्ध करने के लिए इन चीज़ों के बारे में बताओगे। Mains के एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन कभी नहीं आएंगे। आप ये सोचते हो कि आप रट लोगे चीज़ों को और आप लिख दोगे, ऐसा कुछ कभी नहीं होगा। यदि आप ये देखते हो कि करंट अफेयर में डेली Newspaper पढ़ते हो, एनालिसिस करते हो, तो आपको ये पता होगा कि किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो ये क्वेश्चन आसान नहीं था, आपको लगता है कि हाँ यूँ ही कर लेंगे हम, आसान नहीं है। थोड़ा सा चीज़ों को, कई सारी चीज़ों को मिला के इस क्वेश्चन को लिखना होता है आपको, ठीक है। तो जो ये मतलब अपनी जो एनर्जी सिक्योरिटी है उसका क्वेश्चन है। आगे इसमें दिया गया जीवाश्म ईंधनों से सब्सिडी हटाकर उसे नवीनीकरण ऊर्जा स्रोतों में लगाना उपयुक्त उद्देश्य पूर्ति करने में किस प्रकार सहायक होगा। तो आपके पास दोनों पक्ष होने चाहिए इसके, पक्ष विपक्ष में लिखोगे कि अभी भी हम क्या कर रहे हैं, रिन्यूएबल जो रिन्यूएबल एनर्जी उसमें अभी निवेश करें, लेकिन अभी उस एनर्जी के प्राप्त करना भी टाइम लगेगा, उसमें दो हज़ार पचास साठ सत्तर तक टाइम लगेगा। अभी हम कोयले से बहुत ज़्यादा एनर्जी प्राप्त करें तो ये क्या इसको उठा, इसकी जो सब्सिडी वो उठा देंगे। ऐसी चीज़ों को करके आपको क्या करना है, थोड़ा तर्क करना है, पक्ष विपक्ष इसमें लिखने हैं। और इसके अलावा एक दो हज़ार बीस के एग्जाम में भी क्वेश्चन आया है कि पारंपरिक ऊर्जा उत्पादन के विपरीत सूर्य के प्रकाश से विद्युत ऊर्जा को प्राप्त करने के लाभों का वर्णन कीजिए। इसी तरह सेम अगले साल एक क्वेश्चन बन जाएगा, या 2023 की Mains के एग्जाम में एक क्वेश्चन बन जाएगा कि पारंपरिक ऊर्जा उत्पादन के विपरीत जो हाइड्रोजन के माध्यम से ऊर्जा प्राप्त करेंगे इसका लाभ क्या है, क्या मतलब आपको लगता है कि इसमें संभव है ऐसा, ऐसे क्वेश्चन Mains में बन जाएंगे। तो मेरा काम है आपको ये बताना कैसे Newspaper पढ़ना होता है, कैसे अपने काम की चीज़ें इस्तेमाल करनी होती है आपको, ठीक है, Pre और Mains के हिसाब से। और आज के The Hindu में एक, एक आर्टिकल भी आया था कि सिविल सर्विसेज के लिए The Hindu किस प्रकार पढ़ा जाना चाहिए, उसमें कोई IAS टॉपर है, उन्होंने अपने विचार दिए। एक आर्टिकल यदि The Hindu पढ़ते तो उसमें दिया गया, आप देख सकते हो उसमें, ठीक है। बाकी तो ये चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ उन्होंने भी लगभग वही चीज़ें बताई कि Pre में आप इनको कैसे इस्तेमाल करोगे, Mains में कैसे data index example case study यहाँ से निकालोगे, कैसे ऐसे के पेपर में इनको इंगेज कर सकते हैं, सब चीज़ें मैं डेली आपको बताता ही हूँ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आज की दूसरी जो न्यूज़ है वो है महादेवी नदी विवाद के बारे में। ये दो तीन दिन से Newspaper में काफ़ी चर्चा में, जो महादेवी नदी है ये गोवा और कर्नाटक के मध्य एक विवादित नदी मानी गई है, क्योंकि कर्नाटक में क्या हुआ है, कुछ इस पर कंस्ट्रक्शन कार्य चल रहा है या डैम का निर्माण कार्य चल रहा है, जो कि वहाँ की स्थानीय जो है लोगों के लिए जल पेयजल की व्यवस्था के लिए ऐसा कुछ निर्माण कार्य चल रहा है, उसको लेकर चर्चा में। तो इसके बारे में जब भी ऐसी चीज़ें आती है तो आपको तैयार हो जाना है कि मैपिंग के जो क्वेश्चन है वो यहाँ से बन सकते हैं। प्री एग्जाम में मैपिंग के सात से आठ या दस तक लास्ट टाइम देखोगे तो आप सात से आठ क्वेश्चन डायरेक्ट देखोगे। इसके अलावा डायरेक्ट इनडायरेक्ट दस क्वेश्चन तक आपको देखने मिल जाएंगे कई बार Prelims एग्जाम में। तो मैपिंग आपके लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो जो महादेवी नदी है ये गोवा और कर्नाटक के बीच में लंबे समय से विवाद में रही है। और महादेवी नदी कहाँ से निकलती है? कर्नाटक से निकलती है, विशेषकर जो पश्चिमी घाट है, ठीक है, वहाँ पे देखना, यहाँ पे डिटेल लिखी हुई है कि पश्चिम की ओर बहने वाली नदी, यह याद रखना कि जैसे ये भारत है, ठीक है, तो यहाँ पे पूर्व की ओर बहने वाली या पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों के बारे में क्वेश्चन आते हैं कई बार।
तो महादेवी नदी किस तरफ बहती है? ये पश्चिम की ओर बहती है, अरब सागर की ओर, ठीक है, याद रखना। बंगाल की खाड़ी की ओर नहीं जाती है, कहाँ जाती है? अरब सागर की ओर जाती है। तो ये कर्नाटक के बेलागावी जिले में के भीमगढ़ वन्यजीव अभयारण्य से निकलती है, पश्चिमी घाट से, ठीक है। यह अनिवार्य रूप से एक वर्षा आधारित नदी है जिसे गोवा में मंडोवी भी कहा जाता है, ठीक है, मंडोवी नहीं, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसके अलावा यहाँ पे देखना मैप, आप, आप आराम से इसको देखो मैप को और इसको समझो, कई बार क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकते हैं। तो यहाँ पे गोवा और कहाँ से निकल रही है? महादेवी रिवर, देखो यहाँ से निकल रही है और यहाँ पे बांध बनाया जा रहा है। इसके अलावा इसकी जो अन्य जो सहायक नदी है उन पर भी बांध बन रहा है। कालसा बंदूरी ऐसा कुछ नाम है इनका, ठीक है, ये भी चर्चा में रहता है, कई बार इसको भी पूछा जा सकता है। इसके बारे में डिटेल आगे दी गई है, उस बारे में पढ़ लेंगे, ठीक है। तो ये मंडोवी बनाने के लिए कई धाराओं से जुड़ती है, जो दो प्रमुख नदियों में से एक है। एक दूसरी कौन सी? जुआरी नदी भी पूछा जा सकता है कई बार, ये गोवा में है, ठीक है। तो कर्नाटक में लगभग पैंतीस किलोमीटर बहती है, बाद में गोवा में लगभग बहती है कितनी? 82 किलोमीटर, और बाद में अरब सागर में चली जाती है। तो ये फैक्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है और मैपिंग देख लेना, यहाँ पे पूरी डिटेल आपको मिल जाएगी मैपिंग को लेकर। आगे देखते हैं इसमें ये इंपॉर्टेंट है अभी जो कलसा बंदूरी नाला परियोजना, ठीक है, ये कहाँ पे? कर्नाटक में, इसी को लेकर विवाद हुआ है, ठीक है। तो क्या है इस बारे में जानते हैं कि कर्नाटक सरकार द्वारा बेलागावी, धारवाड़ और उनके गडक के तीन जिलों में पेयजल आपूर्ति सुधार के लिए इसका निर्माण किया जा रहा है इस परियोजना का। तो हाल ही में कर्नाटक का कहना है कि केंद्र सरकार ने उनको इस परियोजना की अनुमति प्रदान की है। तो इसको लेकर फिर गोवा में ये आप गोवा ने आपत्ति जताई कि इससे हमारी जो नदी है उसका फ्लो या उसमें पानी जल की समस्या आ सकती है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि मलप्रभा नदी के पानी को मोड़ने के लिए महादेवी नदी की दो सहायक नदियों कलसा और बंदूरी पर निर्माण कार्य शामिल है। मलप्रभा नदी, मालप्रभा या मालप्रभा नदी धारवाड़, बेलगाम और के गडक जिलों को पीने के पानी की आपूर्ति करती है। कालसा बंदूरी परियोजना कब से शुरू हो रही थी? 1989 से बनाई गई थी, ठीक है। गोवा ने इस पर शुरू से आपत्ति की है। और महादेवी नदी जल विवाद न्यायाधिकरण का भी गठन किया गया कब? 2010 में। कई बार डायरेक्ट यहाँ से भी बन सकता है क्वेश्चन, प्री में फैक्ट बनेगा कि जो महादेवी जल विवाद न्यायाधिकरण उसमें कितने राज्य शामिल है, तो इसमें गोवा, कर्नाटक और महाराष्ट्र, ठीक है, तीन इसके पक्षकार हैं, याद रखना इस बात का। प्री में ऐसे फैक्ट बन सक, बन सकता है। और जैसे प्री में क्वेश्चन कैसे आते हैं, जैसे लास्ट ईयर जैसे 2021 में एक क्वेश्चन आया था प्री में कि इनमें से कौन सी नदियाँ पूर्वी घाट से निकलती है, ठीक है, जैसे ये भारत है और यहाँ पे पश्चिमी घाट है और यहाँ पे पूर्वी घाट है, तो कौन सी नदी पूर्वी घाट से निकलती है, तो इस बार क्वेश्चन आ सकता है कौन सी नदी पश्चिमी घाट से निकलती है, ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, याद रखना इस बात का। और इस क्वेश्चन का कमेंट करके आप आंसर बताओगे, ठीक है, 55 क्वेश्चन का आप आंसर बताना, या तो ऐसे बता सकते हो 2000 कमेंट में लिखोगे 2021, इसका आंसर बताना ए बी सी डी जो भी है, ठीक है। या ये कई बार हिंट के लिए आपके होता है कि 55 क्वेश्चन में आंसर आप बताना। क्यों करना होता है ऐसा, चाहता हूँ कि आप मेरे साथ अच्छी तैयारी करो, ठीक है, इंगेज रहो, जब वीडियो देखते हो तो ये वीडियो आपके काम भी आए, और जो सीरियस एस्पिरेंट होगा वो कर लेगा, और जिनको प्री नहीं निकालना, IAS नहीं बनना है, टाइम पास करना है, वो जो मैं कहता हूँ वो नहीं करेगा। <laughs> ठीक है, सीधी बात है एकदम। तो जैसे बताने को तो मैं बता सकता हूँ, क्योंकि मैपिंग का मेरा तो पार्ट बहुत अच्छा है, मैं मैपिंग बहुत अच्छी करता हूँ, पहले से ही इतनी मेहनत कर रखी है इसमें। ठीक है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना इसका आंसर क्या होगा। आगे बढ़ते हैं। ये इंपॉर्टेंट है कि जो साइलेंट वैली है उसमें हाल ही में क्या हुआ है, बर्ड स्पीसीज कुछ और पाई गई वहाँ पे, नई जन इनकी गणना जो की गई देखे गए। तो हमारे काम की चीज़ क्या है, हमारे काम की ये कि साइलेंट वैली, जब साइलेंट वैली चर्चा में रहा तो हमारे दिमाग में आ गया कि मैप का क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। ठीक है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क है, पहले भी ऐसे क्वेश्चन आए हैं। तो इसमें हाल ही में क्या हुआ है, दिसंबर के अंतिम सप्ताह में यहाँ पे साइलेंट वैली नेशनल पार्क में क्या किया गया है, पक्षी सर्वेक्षण किया गया है। तो इसमें नई प्रजातियाँ पाई गई है। तो ये तो उतना ज़्यादा कोई खास नहीं कि नई कितनी पाई गई है, फैक्ट ये काम का नहीं, लेकिन यहाँ पे चर्चा में रहा है तो ये हमारे काम का है, साइलेंट वैली नेशनल पार्क काम का है। ये सर्वेक्षण किसने किया, केरल नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी ने किया है। ठीक है, अच्छा कई बार ऐसे क्वेश्चन भी आ गए हैं कि जैसे यहाँ पे नए नए पक्षी हैं तो इन पक्षियों का थोड़ा सा नाम जरूर देख लेना, एक दो बार देख लेना, क्योंकि 2022 में कैसा क्वेश्चन है एक बार देख लो, आपको विश्वास नहीं हो कि यार ये क्यों याद रखें। तो 2022 में ऐसा ही क्वेश्चन आया। 2022 Prelims एग्जाम में कौन सा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी नहीं है। <laughs> यहाँ पे देखो अब, ठीक है, इनमें से कोई ना कोई चर्चा में रहा है तो उसको लेकर दिया कि तीन पक्षी हैं और एक पक्षी नहीं है। ये क्या है, गोल्डन मासिर क्या है, एक फिश की प्रजाति है। ठीक है, फिश है, तो ये चर्चा में रही थी। तो ऐसे ही तो क्वेश्चन आते हैं जो करंट अफेयर में Newspaper में चर्चा में रहते हैं। कहीं ना कहीं इस गोल्डन जो माइसिर है ये बहुत ज़्यादा चर्चा में रही होगी Newspaper में, The Hindu में, इंडियन एक्सप्रेस में। ठीक है, इसलिए क्वेश्चन आ गया डायरेक्ट एकदम। तो ऐसे ही है कि पक्षियों के बारे में थोड़ा सा और जान लेंगे इस बारे में तो आसान हो जाएगा। तो ये देखो यहाँ पे, तो साइलेंट वैली में अभी जो सत्रह नई पक्षियों पर उसमें कौन से पक्षी नए हैं, जैसे ब्राउन वुड उल्लू है, बेंडेड बे कोयल है, मालाबार वुड श्रीक है, बहुत सारी प्रजातियों के यहाँ पे नाम दिए है। इसके अलावा भी बहुत सारे यहाँ पे पक्षियों की प्रजातियाँ, एक बार थोड़ा सा रीडिंग मारना आराम से समझ में आएगा। जहाँ पे हिंदी में दिक्कत आए तो इंग्लिश मीडियम की जो स्लाइड है वो साथ में, तो आपको आसानी हो जाएगी इसको थोड़ा सा देखने में। ठीक है, यहाँ पे ये पक्षी कई बार आ जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे दिए गए नीलगिरी फ्लावर पिकर, एक है ग्रीन पिजन, ठीक है, हरा कबूतर, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, थोड़े थोड़े पता होने चाहिए। जैसे इसका मुझे एक और याद आ रहा है यहाँ से नीलगिरी वाले से कि एक बार गोल्डन कौन सा जो लंगूर है या जो लोइंटेल मकैक है वो आया था एक बार क्वेश्चन, ऐसा ही क्वेश्चन आया था, यहाँ यहीं से आया था, नीलगिरी वाले क्षेत्र से एक क्वेश्चन आया था Prelims एग्जाम में। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, इसलिए थोड़ा सा हमें ध्यान रखना होगा बायोडाइवर्सिटी की, जहाँ पे भी हमें चीज़ें मिले तो उनको थोड़ा सा Newspaper से सही से अध्ययन कर लो, फ़ायदा होने वाला है। तो अब बात कर रहे हैं साइलेंट वैली जो नेशनल पार्क है उसकी थोड़ा सा देख लेते हैं। साइलेंट वैली नेशनल पार्क कहाँ पे, केरल में। कहाँ पे, नीलगिरी की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पे। ये इंपॉर्टेंट बात है। और देखो ये आपको पता होना चाहिए, जैसे हम दक्षिण पश्चिम मानसून पढ़ते हैं तो ये वो रीजन है जहाँ पे लगभग वर्षा कितनी होती है, दो सौ से चार सौ सेंटीमीटर वर्षा होती है। अब दो सौ से चार सौ सेंटीमीटर वर्षा, इसका मतलब यहाँ पे कौन से वन है, वर्षा वन है।
केरल के वर्षा वन है यहाँ पे। अब वर्षा वन है तो यहाँ पे ज़्यादातर पक्षियों की प्रजातियाँ, रेप्टाइल और जैसे ज़्यादा वर्षा है तो ज़मीन पर दलदल वगैरह ज़्यादा होगा, ठीक है। ऐसा ऐसे लॉजिक में पढ़ते हैं जब एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छी दी गई होती है वहाँ पे। तो यहाँ पे लंगूर की प्रजातियाँ, बंदर की प्रजातियाँ पक्की पाई जाती है। वर्षा वनों के साथ साथ और क्षेत्रों में आसपास यहाँ पे हाथी काफ़ी पाए जाते होंगे, वर्षा वनों से थोड़ा सा दूर, ठीक है, जंगलों में। तो ऐसे थोड़ा सा लॉजिक से आप पढ़ोगे, एनसीईआरटी पढ़ोगे तो ये सब चीज़ें आप अपने आप सीख जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सी पहाड़ियाँ हैं? नीलगिरी हिल्स है। कई बार ऐसे मिलान वाले क्वेश्चन आए हैं कि साइलेंट वैली कौन सी पहाड़ी है, तो नीलगिरी पहाड़ियाँ हैं, ठीक है। और ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक भी पार्ट है, कल परसों भी हमने देखा था पहले भी। तो साइलेंट वैली जो है, ठीक है, नीलगिरी जो बायोस्फीयर है रिजर्व है उसका पार्ट है। और यहाँ से कौन सी नदी बहती है, तो कुंती पूजा या कांति पूजा ऐसी नदी है यहाँ पे, वो बहती है। देखो एक एक फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, जब मैं बता रहा हूँ कि ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, इनको <laughs> ध्यान से देख लो एकदम। आपको लग, लग रहा होगा कहाँ पहाड़ नदियों के चक्कर में पड़ गए, कोई मतलब नहीं यहाँ से पढ़ने का, ठीक है। तो ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, तभी तो अपने वीडियो ना औरों से अलग नजर आएंगे। आप देख लेना कोई भी <laughs> यूट्यूब पे आप The Hindu के एक बार देखना, अपने वीडियो अलग नज़र क्यों आएंगे, क्योंकि सीधे सीधे क्वेश्चन आएंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन आप देखना। चार पाँच मैंने वीडियो फॉलो तो करो एक बार, Prelims एग्जाम में देखना, आपको मज़ा आएगा जीएस फर्स्ट में कि यार ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन आ गए एकदम इसी तरीके से। क्योंकि कहीं पे भी कोई टॉपिक लिखा होता है ना तो Newspaper में उतना नहीं होता, लेकिन मैं मैं समझ लेता हूँ कि ये क्वेश्चन प्री में कैसे आ सकता है, Mains में कैसे आ सकता है, उसका मैं साथ में अटैच कर देता हूँ कि हाँ ऐसे क्वेश्चन पहले आए, आगे कैसे आएंगे। तो इस बात का समझना, और समझ गए तो लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करो, दिल से फॉलो करते हो तो अपने दोस्तों को और बताओ कि यार मतलब अच्छा प्री के हिसाब से बहुत अच्छा कंटेंट है। ये The Hindu की वीडियो नहीं, मैं पहले भी कई बार बहुत बोल चुका हूँ कि करंट अफेयर की वीडियो नहीं है, ये वीडियो है आपको Prelims पास कराने की, कैसे क्वेश्चन आते हैं, कैसे एनालिसिस करना होता है, कैसे क्वेश्चन अटेम्प्ट लेना होता है, ठीक है। ये साथ साथ सब कुछ चल रहा है, एक ही वीडियो में सब कुछ चल रहा है। तो ऐसे ही मज़ेदार बातें हैं ये, ठीक है। Mains में कैसे इन चीज़ों को इस्तेमाल करना है, Mains में कैसे मार्क्स लाएंगे, कैसे मैपिंग करेंगे, जैसे कोई भी क्वेश्चन आएगा तो उसमें ज्योग्राफी का मैप बना के करेंगे, ठीक है। तो और इसके अलावा <clears throat> क्या है कि जैसे नेशनल पार्क ही आते हैं तो इनमें क्या होता है, कई बार वनों के बारे में भी आता है कि यहाँ पे कौन से वन पाए जाते हैं। तो थोड़ा बहुत आपको आइडिया तो देखो, आपको ये पता हो कि कहाँ पर स्थित है, कौन सी ए, मतलब कहाँ पे कितनी वर्षा होती है, तो आप इजीली इनको पहचान सकते हो। अभी ये हिमालय में होता तो आपको वहाँ की ऊंचाई के बारे में पता होता कितनी ऊंचाई पर है, यहाँ पे अल्पाइन घास के मैदान होंगे, यहाँ पे ये वन पाए जाएंगे, कौन से वन पाए जाएंगे। तो ऐसे लॉजिक आराम से पढ़ना, जब ज्योग्राफी की एनसीईआरटी पढ़ते हो तभी तो मैं कहता हूँ कि एनसीईआरटी जो ओरिजिनल वाली है ना एनसीईआरटी, वो पढ़ो। आप किसी पब्लिकेशन की शॉर्ट एनसीईआरटी पढ़ोगे, कोई भी पब्लिकेशन उठा लो, उसमें वो मज़ा ही नहीं है, वो वो प्रोसेस खत्म हो जाएगी जो आपको आपको होनी चाहिए, जो थिंकिंग प्रोसेस होनी चाहिए, ठीक है। तो इनमें कौन से वन पाए जाते हैं सब हो गए। यहाँ पे वर्षा और ट्रॉपिकल माइस्ट एवरग्रीन फॉरेस्ट यहाँ पे पाए जाएंगे, सदाबहार वन पाए जाएंगे, ठीक है।
तो ठीक है, इसके बारे में साइलेंट वैली के बारे में डिटेल होगी पूरी। अब देखते हैं क्वेश्चन पहले कैसे आया है साइलेंट वैली के बारे में। अब देखो कितना आसान क्वेश्चन है ये, कल कल वाले वीडियो में भी हमने देखा था, दोबारा देख लेते हैं क्योंकि पता होना चाहिए कैसे क्वेश्चन आते हैं कि जिम कॉर्बेट में से कौन सी नदी निकलती है, काजीरंगा से कौन सी नदी। अभी साइलेंट वैली के बारे में पढ़ रहे थे, यहाँ पे हमने कावेरी नदी नहीं पढ़ा और इसमें लॉजिक भी है, कावेरी नदी कहाँ बहती है, कावेरी नदी कर्नाटक में बहती है, कर्नाटक और तमिलनाडु में, यहाँ पे केरल में बहती नहीं है, तो वैसे भी गलत हो जाता। और आज कौन सी नदी आएगी, अगली बार ये आ जाएगा कंथी पूजा या कांति पूजा जो है, तब सही स्टेटमेंट हो जाता। तो तीन तीन कट गया, ठीक है। अब यहाँ पे हमें पता है कि कॉर्बेट में गंगा नहीं बहती, गंगा तो नीचे से बहती है, ठीक है। यहाँ पे और ही नदियाँ हैं, इसकी सहायक नदियाँ हैं, ठीक है। तो अपना आंसर क्या बन जाएगा, डी आंसर हो जाएगा इसका। ऐसे लॉजिक वे में इसको सॉल्व कर लिया करो। तो मैपिंग के ऐसे ही क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। अब आप ये मैपिंग का ही क्वेश्चन था, आपने सही ढंग से अच्छी रफ कॉपी मैपिंग करके देख देख के बार बार प्रैक्टिस करके तो आपका गलत हो ही नहीं सकता। तो इस टॉपिक से, इन्वायरमेंट वाले टॉपिक से ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे, समझ गए ना बात Prelims एग्जाम में, ठीक है। इसके दिया हुआ आंसर। आगे देखते हैं, आज का लास्ट टॉपिक देख लेते हैं। ये Mains के एग्जाम के लिए शुद्ध रूप से यहाँ से जी एस टू में क्वेश्चन आएगा, पहले भी ऐसे क्वेश्चन आ चुके हैं। हाँ, Prelims में पंचायती राज ये तो आप पढ़ते हो, लक्ष्मीकांत बुक से पढ़ते हो, तो वहाँ से भी आप Prelims में तो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन आए इस टॉपिक से, स्थानीय स्वशासन के टॉपिक से। तो इसमें बताया गया कि अभी हम क्या कर रहे हैं कि जो हमारा जो पंचायती राज है, स्थानीय स्वशासन है, इसको संवैधानिक दर्जा दिया था हमने तिहत्तरवें और चौहत्तरवें संविधान से, ठीक है। ये क्वेश्चन कितनी बार Prelims एग्जाम में आ चुका है। और इसके हम क्या कर रहे हैं, अभी तीसवीं वर्षगांठ बना रहे हैं, लेकिन इसके बाद इसमें आर्टिकल में बताया गया कि बहुत सारी समस्याएं अभी भी हैं। हमने देखो संवैधानिक दर्जा दे दिया, राज्य सरकारों पर जिम्मेदारी दे दी कि आप समय पर चुनाव कराओ, इन जो पंचायतें हैं उनके लिए वित्त की व्यवस्था करो, या जैसे नगर पालिका या नगर निगम है उसमें बहुत सारे मुद्दे होते हैं, चाहे साफ सफाई की बात करें, पेयजल की बात करें, अच्छे आवास की बात करें, परिवहन की बात करें, या अच्छा जो इन्वायरमेंट इनकी बात करें, तो ऐसे मुद्दे चर्चा में रहते हैं। तो स्थानीय स्वशासन को हमने जिस हिसाब से बनाया था, जो हमारा सपना था, उस हिसाब से अभी भी हमें सफलताएं नहीं मिली है। बहुत सारी चुनौतियाँ और समस्याएं हैं इस आर्टिकल में चर्चा में की गई है, ठीक है। तो क्वेश्चन कई बार आते हैं डायरेक्ट यहाँ से। तो इसमें स्थानीय स्वशासन के कुछ मानक बताएं, कुछ पॉजिटिव चीज़ें बताएं कि इनका उद्देश्य क्या था इनको बनाने का। तो इसमें बताया गया कि ये सार्वजनिक वस्तुओं के कुशल प्रावधान प्रदान करता है, और क्योंकि छोटे अधिकार क्षेत्र वाली सरकारें अपने निवासियों की प्राथमिकता के अनुसार सेवाएं प्रदान कर सकती है। देखो इसका मतलब क्या है कि हमने स्थानीय स्वशासन क्यों बनाया था, क्योंकि ज़मीनी स्तर पर लोगों को लोकतंत्र का लाभ दिलाना है, लोगों के लोक कल्याण करना है, तो वहाँ पे स्थानीय स्वशासन हमारे काम का है। तो ज़मीनी स्तर पर हम कह सकते हैं इसको, आप कह सकते हो कि शासन का विकेंद्रीकरण करने के लिए स्थानीय जो स्वशासन है उसकी उसके मानक बनाया गया था, उसको रखा गया था, लेकिन उतनी सफलताएं अभी भी इसमें मिलने की समस्याएं देखी जा रही है। इसके अलावा हम लोकतंत्र की बात बात करें तो ये गहरे लोकतंत्र को बढ़ावा देता है, क्योंकि जो सरकारें लोगों के करीब होती है वे नागरिकों को सार्वजनिक मामलों से अधिक आसानी से जुड़ने जुड़ती है, ठीक है। क्योंकि देखो आप अपने गांव में रहते हो, वहाँ पे सरपंच है, पंच है, जो आपके साथ जुड़े रहते हैं, आपके स्थानीय जो मुद्दे हैं उनको उठाते हैं, उनके लोक कल्याण के लिए कार्य करते रहते हैं, तो इसके लिए इसका उद्देश्य था। और विकेंद्रीकरण हमारा मुख्य उद्देश्य था कि देखो सत्ता का केंद्रीकरण नहीं करना है, सत्ता कुछ लोगों के हाथों में नहीं देनी है, बल्कि इसका विकेंद्रीकरण करना है ताकि शासन का जो वास्तविक भावना है लोकतंत्र की वो उसको हम पूरा कर पाएँ।
ठीक है, इस आर्टिकल में चीज़ें बताई गई है, हालांकि थोड़ी जटिल चीज़ें थी लेकिन इनको सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश की है। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे निश्चित रूप से Mains के एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे। इसके अलावा इसमें बताया गया कि तिहत्तरवें चौहत्तरवें संशोधन में हमने राज्यों को पंचायत और नगर पालिकाओं को स्वशासन की संस्थाओं के रूप में कार्य करने में सक्षम बनाने का अधिकार देने की आवश्यकता है, क्योंकि इसमें अधिकार तो हालांकि दिए गए हैं, संवैधानिक दर्जा देकर इनको बहुत सारे अधिकार दिए गए हैं कि समय समय पर क्या क्या होना चाहिए, लेकिन फिर भी अभी समय में इनमें सुधार की आवश्यकता को बताया जा रहा है। ठीक है, आर्थिक विकास और सामाजिक न्याय के लिए योजनाओं और योजनाओं को तैयार करने लागू करने की शक्तियां इसमें शामिल है। ठीक है, इसके अलावा वे स्थानीय चुनाव के नियमित संचालन को अनिवार्य करते हैं। कौन करते हैं? जो तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन है ना, इसमें लिखा गया है कि समय पर चुनाव होने चाहिए, हर पाँच साल के बाद में जैसे कार्यकाल पूरा हो जाता है तो चुनाव अनिवार्य है। लेकिन कई राज्य सरकारें इसमें भी समस्या रखती है। ठीक है, समय समय पर चुनाव नहीं होते। इसमें और भी प्रावधान किए गए हैं, जैसे एस सी एस टी है, महिलाओं, इनको आरक्षण भी प्रदान किया गया है ताकि मतलब सबको, सबका समावेश किया जाए, सबका विकास किया जाए, ये चीज़ें भी इसमें शामिल की गई है। ठीक है, आगे कुछ और इसमें समस्याएं भी बताई गई थी, जैसे लेकिन स, इनके संकट किसका है? वित्त और निवेश का संकट है। जैसे हमने इनको कार्य तो बहुत सारे दे दिए, लेकिन इनके पास निवेश का संकट है, जो एक राज्य वित्त आयोग के द्वारा कई बार ऐसी आ, मतलब सिफारिशें भी की जाती है, या उनके पास खुद के अपने संसाधन नहीं है। कई जगह रोल मॉडल है, लेकिन अभी भी बहुत सारे जगहों पर यह संकट है कि इनके पास कार्य करने के लिए वित्त और निवेश का संकट है। ठीक है, समय पर कई जगह चुनाव नहीं होते हैं, पंचायत राज व्यवस्था में राजनीतिक हस्तक्षेप होता है, यानी यहाँ पे पंचायत राज व्यवस्था में राजनीतिक दलों की कोई व्याख्या या कोई प्रावधान नहीं है यहाँ पे, लेकिन फिर भी राजनीतिक दल क्या करते हैं, इनको हस्तक्षेप करते रहते हैं। इसके अलावा चुनावी प्रक्रिया में आपराधिक तत्व शामिल हो जाते हैं। कई जगह तो ये देखा जाता है कि ज़्यादातर जो सरपंच या पंच बनते हैं आपराधिक तत्वों की पृष्ठभूमि के होते हैं। कई बार ये होता है कि जैसे कोई महिला सरपंच बनती है तो उनके पति या भाई के द्वारा जिम्मेदारी का वहन किया जाता है, तो महिलाओं को जो वास्तविक जिम्मेदारी दी जाती है उनको मौका ही नहीं दिया जाता है। बहुत सारे मुद्दे इसके अंदर शामिल है। ठीक है, तो ये मुद्दे भी इसमें बताए गए हैं। तो क्वेश्चन कैसे आते हैं Mains के एग्जाम में इस टॉपिक से कि जैसे आपकी राय में भारत में शक्ति के विकेंद्रीकरण ने जमीनी स्तर पर शासन प्रदेश को किस सीमा तक परिवर्तित किया है। इसके अलावा 2017 में भी एक क्वेश्चन है कि भारत में स्थानीय स्वशासन पद्धति शासन का प्रभावी शासन साबित नहीं हुई है। देखो ये क्वेश्चन अभी बात करें समस्याएं हैं, इस कथन का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। तो Mains के एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, तो ऐसे आर्टिकल The Hindu या इंडियन एक्सप्रेस में आते हैं जो आपकी Mains के एग्जाम में अच्छी भूमिका निभा सकते हैं, इनको पढ़ते रहना। तो आज का ये लेसन हमारा समाप्त हुआ। आज हमने वीडियो जल्दी बनाने की कोशिश की है। ठीक है, तो आने वाले वक्त में थोड़ा सा ये होगा कि मुझे दस पंद्रह दिन और दो आप, उसके बाद में अर्ली मॉर्निंग यानी सात आठ बजे के आसपास आपको The Hindu प्रोवाइड कराऊंगा। अभी थोड़ा और जिम्मेदारियाँ साथ में परिवार की जिम्मेदारियाँ हैं, उसके कारण थोड़ा टाइम कम मिल पाता है। ठीक है, तो हम The Hindu को आने वाले वक्त में इतना अच्छा बना देंगे कि आपकी कोई समस्या रहेगी नहीं यहाँ पे, कि इसमें कोई कंटेंट की कमी नहीं रहने देंगे, प्रॉपर एकदम तरीके से पढ़ाते रहेंगे। आपकी जिम्मेदारी है, प्यार करते रहो, लाइक करते रहो, अपने दोस्तों को बताओ कि यहाँ अच्छा, यहाँ पे अच्छा कंटेंट हमें मिल रहा है। Hindi माध्यम के बच्चे अब कम नहीं है, English मीडियम के विद्यार्थी भी अब साथ में है। ठीक है, बाकी अपनी वेबसाइट को विजिट कर सकते हो, वहाँ से आपको जो एम सी क्यू है मॉक टेस्ट मिल जाएंगे और अच्छे नोट्स मिल जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।